ग्राम सुधार सभा जिनियारा की अगुवाई में छे पंचायतों का एक परतिनीदी मंडल ने HRTC अधिकारियों को जल्द बस सुविदा देने की मांग की है। दो पसल, बलडूक, जीन, बड़ा होकर नदाउन तक चलाई जाए। शाम चार बजे के बाद स्कूली बच्चों वा अन्यक शेत्र के यात्रियों को बस सुविदा नहीं मिल पा रही थी। जिस कारण लोगों को दूसरी प्राइवेट वाहनों से यात्रा करनी पड़ रही है HRTC के RM कारेले में परमिट ना होने की बात पर ग्रामिडों ने RTO कारेले पहुँचकर सारी जानकारे जुटाई और जल्द परमिट जारी करने की माँगी। आज दें तक ढाई साल में पौने तीन साल में कुछ नी हुआ कारवाई कारवाई कुछ नी करते हैं सर्फ इनों एक बोला एक चिट्टी है और हमारा काम ने वहा तो हम चिनियारा रोड बिल्कुल बंद करेंगे और इन जना रहा हम तीन चार पिंचाईत है जितने आरे आपने लिक्र लेने गिया पंचाईत और सुधार सभा का देख बोल्डों में आज हमारा एक डेपोटेशन यहां पर आया था मिलने के लिए तो इन्हों ने अपना बर्शन रखा यहां पे कि हमने ब्याली से रूटों के लिए शंक्शन रहे हुई है हमें एक डेट साल से करने के चकर काते हैं तो मेरी सरकार से इसे रहे हुए कि तक वह सरकारी फॉरमल्टी पूरी नहीं हो जाती जब तक हो प्रून को इसू गर्शो से नहीं हो हो इनके साथ चली पर एक दूसरी पर थोटा है तुट पर पर कोई आमले जामने पनाया गया तो हम यहां पर रोड जाम करेंगे पूरा रोड जाम करेंगे और यह पहांच में जाइटों के लोगे हैं वहीं आर्टियो हमीर पुर विरेंदर शर्वा ने बताया कि जिन्यारा अमरो उपादसल के लिए बस सेवा बहाल की जाएगी और एक सब्ता के बीतर गाउवालों के लिए HRTC की बस शुरू की जाएगी उसके अकॉर्डिंगली HRTC को डिरेक्टिवी कर दिया जाएगा कि जो रूट इन्होंने कहा था क्योंकि HRTC के रूट होते है HRTC ने जो रूट की डिमांड की तो उसको अप्रूव करा दिया गया है अप्रूव गराने के बाद ये कॉपी जो रूट कर दिया गी और उसके अकॉर्डिंगली जो इनको डिरेक्शन दिया गी कि ये रूट इस रूट के पर बस चलाएगा प्रतिनीदी मंडल में बलवन सिंग पूरपरधान प्यारचंद कैप्टन रूलियराम आरार रोहन आर के दिमान सहित कई वरिष्ट नागरिक विशेश रूप से मौजूद रहे